हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे Bok women versus Jam women के बीच जो मैच होने वाला है यहाँ पे Jharkhand women t20 का इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की team plus weather news plus pitch report plus कौन सी टीम स्ट्रांग रहेगी कौन सी वीक रहेगी और आपको इन्वेस्टमेंट कैसे करनी है वो सारी चीज़ें वन बाय वन डिस्कस करने वाले हैं। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत ज़रूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पर नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। सेम नेम पे हमारे टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है, पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जुड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहाँ कमेंट करते हो वहाँ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे तो टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा। Then उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान से आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना है जैसे मैंने आपको बताया। और इसे ज़रूर ध्यान रखना, जब आप सर्च टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो आपको सर्च करके ज्वाइन नहीं करना। अगर आप सर्च करके ज्वाइन करोगे तो किसी गलत या फेक चैनल के साथ जुड़ सकते हो। तो सही तरीका सिर्फ एक ही है कि आप लिंक का यूज़ करना टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए, जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में लिंक दिया हुआ है। अब आते हैं मेन मुद्दे पे। देखो ये शॉर्ट वीडियो रहने वाले क्योंकि ज़्यादा टाइम हमारे बचा नहीं है हमारे पे, और जैसे ही एक डेढ़ घंटा बचा हुआ है तो फटाफट से एक शॉर्ट वीडियो में आपको सब चीज़ कवर करते हैं। जो वेन्यू रहने वाला है वो है यहाँ पे JSCA international stadium Ranchi, complex stadium Ranchi, जो मैच रहने वाला है सेम ग्राउंड पे है। इसी ग्राउंड पर तक सारे मैचेस होते हुए आए हैं। एक्सपेक्टेड स्कोर नब्बे और सौ के राउंड आपको देखने को मिल सकता है। वेदर क्लियर है, रेन का कोई भी चांस नहीं है। टीम कौन सी जीत सकती है? वैसे आप दोनों टीम में से किसी को भी अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते क्योंकि टूर्नामेंट इस तरीके का रहा है कि किसी कई टीम्स ने अच्छी अच्छी टीम्स को हराया है, तो आप दोनों टीम्स को आप मान सकते हो कि कोई भी टीम किसी को हरा सकते हैं। बट फिर भी अगर आपको टीम को फेवर करना हो तो मुझे लगता है पर्सनली यहाँ पे बी ओ के वुमेन की टीम को थोड़ा स्ट्रॉन्ग मान सकते हो स्लाइडली। बाकी इन्वेस्टमेंट के साथ आप मीडियम ही रखना, उतना ज़्यादा मत करना। बाकी पहले आते हैं बी ओ के वुमेन के बारे में। तो बी ओ के वुमेन की जो अभी तक परफॉर्मेंस रही है वो ये रही है, उन्होंने अभी तक छः मैच खेले, इसमें तीन मैच विन करे हैं और तीन मैच हारे हैं। और हर मैच की परफॉर्मेंस देखोगे तो 97, 91, 61, 57, 106, 107। तो ये परफॉर्मेंस रही है। दो बार टीम ने 100 से ऊपर स्कोर किया है और चार बार 100 से नीचे स्कोर किया है। तीन मैच जीते हैं, तीन मैच हारे हैं। विकेट लॉस्ट और विकेट टेकन का मतलब, विकेट लॉस्ट मतलब कितने विकेट्स इन्होंने खोए हैं छः मैचेस में, छः यहाँ सात यहाँ तेरह चौदह तेईस सत्ताईस बत्तीस, बत्तीस विकेट छः मैच में खोए। अगर छः से डिवाइड करोगे तो ऑन एन एवरेज यहाँ पे छः विकेट पर मैच यहाँ पे खोए यहाँ पे बी ओ के वुमेन की टीम ने। और विकेट मतलब लिए कितने बॉलर्स ने, अगर छः से डिवाइड करोगे तो पाँच विकेट पर मैच, तो छः विकेट एक मैच में टीम खोती है, पाँच विकेट पर मैच लेती है। तो बैटिंग तो टीम की चलो ओके है, ज़्यादा विकेट्स नहीं खोते, पर विकेट्स ज़्यादा नहीं ले रहे हैं, तो इसलिए बॉलिंग में थोड़ा कहीं ना कहीं टीम पीछे नज़र आती है। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो रहने वाली है वो क्या रहने वाली है यहाँ पे, दुर्गा मुर्मू जो कि स्टेट लेवल के प्लेयर है, ओपनिंग करने आने वाली है और अभी तक टूर्नामेंट में चार विकेट ले चुकी है और परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही बैटिंग से, तैंतीस तैंतीस चालीस चौबीस। तो आपके पास कहीं ना कहीं ऐसी प्लेयर जो तीन से चार ओवर डाल रही है, टूर्नामेंट में चार विकेट निकाल चुकी है, बैटिंग से तीस चालीस के आसपास स्कोर कर रही है और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए one of the best pick रहने वाली है। बाकी कोमल कुमारी भी रेगुलरली बेसिस से ओपन कर रही है, सिर्फ एक मैच में जो नीचे बैटिंग करने आई थी। बाकी परफॉर्मेंस देखोगे तो यहाँ पे स्टेट लेवल के प्लेयर है और अभी तक यहाँ पे दो रन, दस रन, छः रन, तेरह रन, अट्ठाईस रन ये परफॉर्मेंस रही है। ओपनिंग करने आ रहे स्टेट लेवल के प्लेयर है, टीम में कंसीडर कर सकते हो, बैटिंग सेक्शन अवेलेबल है, बहुत कम सिलेक्शन रेट है। अगर स्मॉल लीग में नहीं ट्राई करते तो ग्रैंड लीग की टीम में जरूर करना। बाकी ममता कनौजिया की मैं बोलूँगा पूरे टूर्नामेंट है बैटिंग में सबसे बढ़िया परफॉर्मेंस रही है स्टेट लेवल पे। पाँच मैचेस में दो सौ अठहत्तर रन बनाए थे, बट उसके अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस नहीं रही है। जीरो, सत्रह, बारह, उन्नीस और इक्कीस स्टार्ट मिला पर उसे बड़ी इनिंग में कन्वर्ट नहीं कर पाई, तो इसलिए एज अ बैट्समैन के पॉइंट ऑफ व्यू से ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना, स्मॉल लीग में सेफ ऑप्शन नहीं है। रितु कुमारी भी स्टेट लेवल के प्लेयर, टीम की कैप्टन है, इंपॉर्टेंट ध्यान रखना। तीन विकेट सोफार टूर्नामेंट में निकाले हैं, तीन चार विकेट, तीन से चार ओवर हर मैच में डाल रही है और बैटिंग से अभी तक कोई बड़ी इनिंग खेली नहीं है। बीस से ऊपर एक भी बार स्कोर किया नहीं, किसी में अट्ठारह मारे, किसी में उन्नीस मारे, किसी में चार, किसी में एक, किसी में चौदह। तो बैटिंग से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन में रखना और बॉलिंग से एक आधा ही विकेट निकाल पा रही है, तो इसलिए आप वाइस कैप्टनसी ग्रैंड लीग में ही करना है, स्मॉल लीग में इतनी सेफ ऑप्शन नहीं है। गरिमा सिंह उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, नौ बारह पाँच दो ती, तीन उतनी इंपॉर्टेंट नहीं, इग्नोर करेंगे। रिनी बर्मन ने पाँच विकेट टूर्नामेंट में निकाले हैं, चार ओवर हर मैच में कर रही है। बैटिंग से किसी में ग्यारह, किसी में तेरह ट्राई कर रही, दस रन, किसी में बीस रन, तो टीम में जरूर ट्राई करना, बॉलिंग सेक्शन अवेलेबल है। एस पटेल इंपॉर्टेंट है, तीन पाँच तीन एक, तो इग्नोर करेंगे। परमार को ग्रैंड लीग में ट्राई करेंगे, बट लास्ट एक दो मैच से खेल नहीं रही है, ध्यान रख के चलना। बट आती है प्लेइंग इलेवन में तो स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग दोनों में ले सकते हो। दो विकेट टूर्नामेंट में निकाले, चार मैचेस खेले हैं और चार ओवर हर मैच में कर रही है लास्ट के तीन मैचेस से, तो अगर आती है तो जरूर ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग दोनों पे। बाकी है रिया राज, इनके विकेट कीपर, इसका बैटिंग ऑर्डर बहुत नीचे, सिर्फ एक ही मैच में बैटिंग आ पाई, इसलिए मैं इग्नोर करूंगा स्मॉल लीग में, क्योंकि बैटिंग तो आ नहीं पा रही, सिर्फ कैचिंग या स्टंपिंग से ही पॉइंट देगी। प्रीति तिवारी के बारे में बात किया तो छः विकेट सोफा टूर्नामेंट में निकाले और तीन से चार ओवर हर मैच में कर रही है, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। और सेम सिमरन मंसूरी भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी, इन दोनों छः छः विकेट निकाले हैं और ये तीन से चार ओवर करे, तो इग्नोर मत करना, दोनों को टीम में लेके जाना है। बेंच में आपके लिए प्रतिमा कुमारी, जिसने एक मैच में खेला जब पाँच रन मारे, अनीता मांझी को मौका नहीं मिला, इससे पहले स्टेट लेवल, स्टेट नहीं बोलूँगा, लास्ट ईयर पाँच और छः सात विकेट लेते, सेम टूर्नामेंट हुआ था जब। और सबिता छः मैच सत्तावन, और यहाँ पे अनीस उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट प्लेयर बोलोगे दुर्गा मुर्मू, रितु कुमारी, रिनी बर्मन, बॉलिंग में ये दो प्रीति तिवारी और यहाँ पे सिमरन मंसूरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब जे एम वुमेन के बारे में बात किया तो यहाँ पे सोफा टूर्नामेंट में इन्होंने सात मैचेस खेले, जिसमें से सिर्फ दो ही मैच विन करे, पांच हारे। तो कहीं ना कहीं विकेट्स वो मतलब मैचेस ज़्यादा हारे, तो इसलिए कहीं ना कहीं विनिंग के मामले में यहाँ पे जे एम वुमेन की टीम बी ओ के वुमेन की टीम से पीछे है। और इनकी टीम ने सिर्फ एक ही बार सौ से ऊपर स्कोर किया, वही लास्ट मैच में किया। तो कहीं ना कहीं हर मैच में इतना ज़्यादा स्कोर नहीं कर रहे हैं। विकेट लॉस और विकेट टेकन, तो सैंतालीस विकेट उन्होंने खोए हैं। आप काउंट कर सकते हो कितने विकेट खोए हैं। सात मैचेस में डिवाइड करोगे तो सात विकेट पर मैच आता है और जो दूसरी टीम है उनके छः विकेट पर मैच आता है। तो कहीं ना कहीं इनकी टीम विकेट ज़्यादा खो रही है, तो कहीं ना कहीं इससे पहलता है कि इनकी विकेट ज़्यादा खो रही है टीम, तो दूसरी टीम के बॉलर्स को फ़ायदा मिल सकता है। विकेट टेकन का मतलब इनके बॉलर्स ने 26 विकेट लिए सात मैच में, अगर डिवाइड करोगे तो ऑन एन एवरेज सिर्फ चार ही विकेट, और जो दूसरी टीम है उनके पाँच विकेट। तो बैटिंग के मामले में और बॉलिंग के मामले में दोनों की टीम मामले में बीओ के वुमेन की टीम आगे है, तो इसलिए मैं कहीं ना कहीं इस मैच में कह रहा है कि बीओ के वुमेन की टीम स्ट्रांग रह सकती है। कुमारी सविता इनके लिए ओपनिंग करने वाले हैं यहाँ पे जे एम वुमेन के लिए, और बाईस इकतीस जीरो जीरो ये परफॉर्मेंस है, ये टीम में ले सकते हो। बैटिंग सेक्शन अवेलेबल है, सेफ ऑप्शन है। बाकी अयला खान के बारे में बात किया, टीम के लिए विकेट कीपिंग आपको करते हुए नजर आएगी और काफ़ी अच्छी विकेट कीपर और विकेट कीपिंग के सेफ ऑप्शन भी रहेगी, क्योंकि जो दूसरी टीम के विकेट कीपर है उसका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी नीचे है और आयला खान की बैटिंग हंड्रेड परसेंट आएगी आएगी। पहले दो मैच में अच्छी बैटिंग करी, उसके बाद उतना कोई खास स्कोर रहा नहीं, बट स्टिल टीम में लेने वाले प्लेयर सेफ ऑप्शन है स्मॉल लीग में। बाकी संध्या कुमारी के बारे में अगर बात की जाए तो सैंतालीस रन की लास्ट मैच में एक अच्छी इनिंग खेली, उससे पहले छः मैचेस में कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, इसलिए मैं शायद स्मॉल लीग में कंसीडर ना करूं, सिर्फ वो एक ही मैच में चले हुए टूर्नामेंट में। बाकी निधि भूले इनकी टीम के लिए सबसे वाइस बेस्ट आपके लिए वाइस कैप्टनसी की ऑप्शन रहने वाली है। छः विकेट टूर्नामेंट में निकाल चुकी है और यहाँ पे ग्यारह दो तिरालीस सात दो सोलह रन की इनिंग्स खेली है, तो वाइस कैप्टन से जरूर ट्राई करना। तीन से चार ओवर पूरे डाल रही है और साथ ही साथ बात की जाए तो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर रही है। वाइस कैप्टनसी के लिए सेफ ऑप्शन है। बाकी सोनिया शर्मा भी इनके कैप्टन प्लस स्टेट लेवल की प्लेयर है, वाइस कैप्टन जरूर ट्राई कर सकते हो। चार विकेट लिए है अभी तक टूर्नामेंट में, बैटिंग से काफ़ी कंसिस्टेंट रही है, इक्कीस बारह सत्ताईस सत्ताईस ग्यारह बीस, तो बैटिंग से काफ़ी अच्छी रही यहाँ पे सोनिया शर्मा। तो इनकी टीम से दो ऑप्शन आपके पास खुलते हैं जिसको वाइस कैप्टनसी कर सकते हो, निधि बोले और सोनिया शर्मा। पल्लवी भारद्वाज को ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करूँगा कि देखोगे हर मैच में बॉलिंग करे, किसी में तीन ओवर, किसी में चार ओवर, किसी में दो, किसी में एक, किसी में तीन, किसी में चार, बट अनफॉर्चुनेटली एक भी विकेट इस टूर्नामेंट में नहीं निकाल पाई है पल्लवी भारद्वाज। ध्यान रख के चलना है इस चीज़ को। बाकी बैटिंग से भी एक मैच अच्छी बैटिंग करी तो ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करूँगा, बॉलिंग सेक्शन अवेलेबल है। अब इसरानी सोरेन के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे तीन विकेट सोफा टूर्नामेंट में निकाली है, तीन से चार ओवर डालते नजर आ रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेगी और इंपॉर्टेंट बॉलर रहेगी इनकी टीम से। बाकी अगर बात की जाए प्रीति कुमारी के बारे में, तीन विकेट प्रीति कुमारी ने भी निकाले हैं, तो ले सकते हो, ऑलराउंडर सेक्शन अवेलेबल है।
बाकी प्रगति कुमारी इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है और ना गिनी गीता इंपॉर्टेंट है, ना शम्पी कुमारी स्मॉल लीग के लिए इंपॉर्टेंट है। ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर सकते हो, तीन विकेट निकाले शम्पी कुमारी ने, बट उतने ज़्यादा ओवर्स नहीं करे, सिर्फ एक ही मैच में पूरे चार ओवर कंप्लीट करे, इसलिए मैं शायद इतना इग्नोर कर रहा हूँ। बाकी देखोगे तो किसी का भी कुछ खास कॉन्ट्रीब्यूशन है तो इग्नोर नहीं करना, इग्नोर करने वाले बेंच में जो बैठे हैं। इंपॉर्टेंट बोलोगे तो यहाँ पे मुझे लगता है पर्सनली आपके लिए इंपॉर्टेंट जो रहने वाली है, अगर बैटिंग सेक्शन में सेफ जाना है तो सबिता के साथ जा सकते हो, आयला खान के साथ जाना, निधि बुले, सोनिया श्याम, ग्रैंड लीग में पल्लवी भारद्वाज, स्मॉल लीग में सोरेन और यहाँ पे प्रीति कुमारी को ले सकते हो। फिलहाल आपके साथ एक स्मॉल लीग की टीम पर मैं दो ग्रैंड लीग की टीम शेयर कर रहा हूँ। बाकी आप सेम टीम के किसी अदर ऐप में जाना चाहो तो जा सकते हो, क्योंकि आ, कोई क्रेडिट का इशू नहीं आने वाला है और कई रीजंस की वजह से कई ऐप्स को हम वीडियोस वगैरह में शो नहीं कर सकते, इसलिए हम जो आपको मैं ऐप दिखा रहा हूँ सेम टीम आप लगा सकते हो किसी भी ऐप में, बट हम पर्सनली इसी ऐप में इन्वेस्ट करते हैं और हमने लास्ट वन टू ईयर्स एक से दो साल में बहुत अच्छा इस ऐप से अर्न किया। अगर आपको भी अर्न करना है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करोगे तो वहाँ लिंक मिल जाएगा, प्लस रेफर कोड मिल जाएगा, तो ज़रूर रेफर कोड रहेगा। वैसे आपको बताया तो मैं doctor D O C T O R, एक तो आपको बोनस मिल जाएगा, साथ ही साथ आपको आ, कोई भी इशू आता तो आप मुझे इंस्टाग्राम या फिर टेलीग्राम ओ कमेंट कर सकते हो, मैं आपका सॉल्यूशन करवा दूंगा, ठीक है। तो इसलिए रेफर कोड की इंपॉर्टेंस हमेशा रहती है किसी ऐप में अगर आप जाते हो तो। डॉक्टर रहेगा। स्मॉल लीग की टीम जो रहेगी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये रहने वाली है, इसमें एक आधा चेंज आप कर सकते हो। फिलहाल मैंने विकेट कीपिंग में आई खान को लिया, स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग दोनों में आपके लिए आई खान ही इंपॉर्टेंट रहने वाली है, ध्यान रख के चलना। बाकी अगर आप आते हैं यहाँ पे बैटिंग सेक्शन में तो यहाँ पे रितु कुमारी सोनिया को लिया और यहाँ पे मैंने कोमल कुमारी को लिया। जैसे कि ओपन करने रहे बहुत लोग इग्नोर कर रहे हैं, बट आपको सेफ जाना तो केस सविता के साथ चले जाना, तो क्योंकि ये भी ओपन कर रही है और लास्ट दो मैच से अच्छी इनिंग खेल रही है। बट मैं कोमल कुमारी का रीज़न ये है कि मुझे बीओके की टीम स्ट्रांग लग रही है, मैं यहाँ पे इनके ओपनर के साथ जा रहा हूँ, तो आपके पास सेफ ऑप्शन है सबिता, तो ये चेंज आप कर सकते हो। इसके अलावा बैटिंग सेक्शन में और भी कोई इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाले हैं, तो बाकी मैं इन दोनों में से एक को लेने वाला हूँ। मुर्मू को लिया है, बाकी प्रीति कुमारी को लिया है, परमार आती है परमार के साथ जा सकते हो, लास्ट एक दो मैच से नहीं खेल रही है। बाकी मैं बोलूँगा यहाँ पे और किसको ट्राई करोगे तो कनौजिया को मैं ग्रैंड लीग के लिए रिकमेंड करूँगा, one of the best batsman है, बट अब उसके अकॉर्डिंग परफॉर्मेंस नहीं निकली है। बाकी यहाँ पे बात करते हैं निधि बुले, सोरेन, बर्मन, तिवारी, मंसूरी को लिए आप जरूर ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे किसको ट्राई करना है, शम्पी को ग्रैंड लीग में, पी भारद्वाज को ग्रैंड लीग में। मैंने टीम क्रिएट कैप्टनसी में मुर्मू को वाइस कैप्टनसी निधि बुले के साथ, अगर आप चाहते हो रिवर्स भी कर सकते हो कैप्टनसी कैप्टनसी। और एक और जो ऑप्शन है उसमें है सोनिया और यहाँ पे रितु कुमारी, तो ये आपके पास कैप्टनसी कैप्टनसी के ऑप्शन इस मैच में रहने वाले हैं। ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहेगी मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ग्रैंड लीग की टीम वन ये रहने वाली है।
और ग्रैंड लीग की टीम टू ये रहेगी। बाकी small league plus grand league की जो फाइनल अपडेटेड टीम होगी मैं वो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको ज्वाइन कर लेना। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। तो मिलता है फाइनल टिकट टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और घंटी दबा देना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन और मैसेज आपको सबसे पहले जब भी वीडियो अपलोड करूँ।